हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक मैं हूँ संजय और आप देख रहें फेमिली हेल्थ के रुट्व चैनल दोस्ता हम लोग के बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि नींद नहीं आने पर वीडियो बनाईए काफी लोगों को ऐसी प्रब्लम हो गई है कि बीना दवा कि उनको नींद नही आती तो इसे के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे तो इसे परपर समझने के लिए आप इस वीडियो को लश्तक देखते रहे हैं और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्रिज़ चलको सब्सक्राइब कर लिजए और सब्सक्राइब होते ही वेल आइ ये बहुत ही सिंपल कुछ छोटी मोठी ट्रिक्स अगर आप अपनाते हैं थोड़ा सा अपना ध्यान रखते हैं थोड़ा सा खानपन का ध्यान रखते हैं थोड़ा सा लाइफ इस्टाइल में अगर चेंजिज ले करके आते हैं तो बिल्कुल आपकी प्रब्लम ये दूर हो तो आपको ये problems जरूर आएगी, यानि कि नींद नहीं आएगी इस type की problem जरूर आती है, उसके बाद दिमाग में खुसकी यानि दिमाग अगर सूख जा रहा है, दिमाग में खुसकी पैदा हो जा रही है, तो आपको नींद आने में problem होगी, तो दिमाग को तर रखने की जरू या फिर green tea लोगों को पीने का बहुत ही जादे सोख है काफी लोगों को, तो अगर green tea आप लोगों को जानना चाहिए, यह बहुत ही जादे खुसक होता है, तो जिनका skin खुसक है, जिनका सरीर खुसक है, उनको green tea पीना बहुत ही जादे हानिकारक होता है, तो अगर जादे green tea पीते हैं तो भी आपका ब्रेन जो है आपकी सरीर जो है खुसक हो जाएगी या फिर किसी भी घाव चोट की वज़े से अगर बहुत जादे दिन तक आपने एंटिवाइटी का कोई भी कोर्स चला रिया है तो वो आपके पूरे सरीर को खुसक कर देता है जिसके साथ साथ आप आपका दिमाग आपका ब्रेन भी खुसक हो जाता है और आपको निंद कम आने लग जाती है या फिर काफी देर के बाद खाना रात को देर से खाना ये सबसे बड़ी प्रबलम है आपको अगर आराम से सोना है तो जल्दी खाना चाहिए साथ से आठ बज़े तक आपको रात तरफ ले जाएगा और जब आपका ब्रेन बीजी हो जाएगा किसी और चीज को सोचने के लिए वो रिलेक्स नहीं करेगा तो आपको नींद नहीं आएगी इसलिए जब आप सोने जाते हैं तो आप बिलकुल रिलेक्स रहिए किसी भी तरह था इस टाइप का कोई भी अगर हम बात करें तो वो reason रहा तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर वात बढ़ा हुआ है तो इसके लिए ज्यादे कुछ करने की ज़रूद नहीं है simple है वात पित कफ जैसे कि आईरवेद में कहा गया है कि कोई भी रोग का जनन जभी होता है कि वात पित कफ में से कोई भी unbalance होगा तो रोग generate होगा तो ये तीनों ही balance रहे इसके लिए अगर disturb हो रहा है तो थोड़े दिन के लिए आप जो है त्रिफला का सेवन कर लें त्रिफला रात को दूद के साथ सेवन कर सकते हैं या फिर गरम पाने के साथ आधे से एक चमच सेवन कर सकते हैं आपका ये वात पितकफ जो है बैलेंस हो जाएगा तो अगर वात के वज़े से है तो इससे आपका सही हो जाएगा उसके बाद आपक क्या करना है कि ब्रेन को तर रखना है ब्रेन को तर रखने के लिए दूद से बनी चीज़े आप खाएं दूद दही घी वगएर घी में गाय का घी बहुत ही बेस्ट होता है गाय का घी आप खाएं आप देखेंगे कि जबरदस्त असर हो रहा है उसके बाद अच्छली खाएं भी रात को जो है दूद में डाल करके भी पी सकते हैं या फिर रात के खाने में आप जरूर इसको इसको इस्तमाल करें दिन के खाने में इस्तमाल कर सकते हैं इससे आपके बोड़ी तर रहेगी आपका ब्रेन तर रहेगा तो उसकी जब तरावट बनी रहेगी तो आ आप नाक में दो दो बूद डाल लें और जादे तेज की खीचे ना ताकि सिर्फ वो अंदर चला जाए बस उसके बाद रिलेक्स हो करके सुए आपको जबरदस्त नीद आएगी और 6-7 घंटे के बीच में आपकी आँख नहीं खुलेगी इतना भैतरी नीद आती है जिनको आने लग जाएगी तो ये आप काम कीजिए बागी कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है उससे भी अगर जल्द थोड़ा सा आराम नहीं मिल रहा है आपको और जल्द आराम के लिए अगर बहुत ही ज़दे प्रबलम है तो आप जो है पैर की तलवे में मालिस कर सकते हैं पै जो है सही टाइम से नीद आने लग जाएगी उसके बाद भी किसी किसी को प्रबलम हो जाती है उनको नीद आती ही ये भी आपने कर लिया ये नॉर्मल एक्चुली थोड़े जादे दिन तक करना पड़ सकता है जिनको जादे प्रबलम है ये इससे जरूर सही हो जाएगा ल आप जो है देखेंगे कि धीरी दीरी आपको बहुत ही अच्छी नीद आ रही है उसके बाद जो है आप सरस्वता रिष्ट सीरप भी ले सकते हैं इनमें से कोई से अब ही एक लिजिए सरस्वता रिष्ट सीरप लेते हैं यह आपके ब्रैन को तरावट करके रखता है में आपको मिल जाएगा तो इन तीरों में से ब्रामी बटी या फिर मेधा बटी या फिर सरसता रिष्ट सीरप अगर लेना है तो तो इन में से कोई सा भी आप ले लिजी थोड़े दिन तक लेंगे तो आपका ब्रेन बिल्कुल रिलेक्स हो जाएगा और आपको अच्छे नी तो इस तरीके से आप पूरे दोनों हाथ के सभी उंगलियों में इस तरीके से दबा लिया कीजिए थोड़े दिर में दो चार पांच मिनट करेंगे तो आपका ब्रेन रिलेक्स हो जाएगा और आपको एक अच्छी निंदा आजाएगी तो आप यह भी कर सकते हैं तो इन मे इस ही आपको जो है अच्छी से निंद आने लग जाएगी और बिल्कुल भी ठीक हो जाएगे क्योंकि अगर आप एलोपैद खाते हैं तो इतना खतरनाक है कि कुछ दिन तक अगर आप एलोपैद खाते हैं तो वो आदत बन जाती है लाश्ट में चल करके आपको जो है बीन अच्छी निंद आएगी और आप बिल्कुल भी सही हो जाएंगे तो दोस्तों में मिर्द करता हूँ कि आप कोई वीडियो अच्छे लेगी दोस्तों की इन्फरमेशन कैसा लागा प्लीज आप कमेंट में बताएं अगेर ये वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों क के साथ सेयर करें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए थेंक्यू है वेनेश टे बैबाए